छात्रों, आप सबको मेरा नमस्कार। मैं रामकृष्ण हूँ। मंगलूरु विश्वविद्यालय के CBCS पाठ्यक्रम के अंतर्गत द्वितीय सेमेस्टर B.COM छात्रों के लिए निर्धारित पाठ्य पुस्तक है काव्य सुधा, उसमें तीसरी कविता का पहला भाग पढ़ा चुका हूँ। अब दूसरा भाग है, अगले पद से मैं आगे बढ़ूंगा। सूरदास के बारे में आपको पता है, वे भक्ति काल के एक प्रसिद्ध कृष्ण भक्त कवि है और सगुण मार्गी कवि है। इस तीसरा पद, मोही कहती जुवती सब चोर, मोही कहती युवती सब चोर, खेलत कहूँ रहो मैं बाहिर, खेलत कहूँ रहो मैं बाहिर, चितई रहती सब मेरी ओर, चितई रहती सब मेरी ओर, बोली लेत भीतर घर आप अपने, बोली लेत भीतर घर अपने, मुख चूमती भरी लेत अंकोर, मुख चूमती भरी लेत अंकोर, माखन हेरी देती अपने करु कछु कछु, कही विधि सौ करती निहोर, जहाँ मोहि देखती तहाँ टेरती, जहाँ मोहि देखती तहाँ टेरती, मैं नहीं जात दुहाई तोर, सूर श्याम हसी कंठ लगायो, वै तरुणी कह बालक मोर, सूर श्याम हसी कंठ लगायो, वै तरुणी कह बालक मोर। यहाँ बहुत सुंदर पद है, लिखने वाला है सूरदास। इस पद में जब कृष्ण छोटा बच्चा था या बालक था, खेलने के लिए बाहर जाता था, पिछले पद में आप, आपने देखा है। अब उससे भी छोटा बच्चा है यह। कृष्ण जब बाहर जाता था तो उन्हें सताने के लिए गोपालकों से ज्यादा गोपियां उसके पीछे पड़ती थी। जितनी भी गोपिका स्त्रियां थी, वहां की स्त्रियां, उस गोकुल की स्त्रियां कृष्ण को बहुत प्यार करती थी, हमेशा कृष्ण से मिलना चाहती थी, कृष्ण से बातें करना चाहती थी, कृष्ण को कुछ खिलाना चाहती थी। तो इस प्रकार कृष्ण सबको मोहित कर चुका था. ಕೃಷ್ಣನನ್ನು ಎಲ್ ಕೃಷ್ಣ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಆಕರ್ಷಿ ಆಕರ್ಷಿಸಿಬಿಟ್ಟಿದ್ದ. ಅಲ್ಲಿ ಗೋಪಿಕಾ ಸ್ತ್ರೀಯರು ಎಷ್ಟೊಂದು ಆಕರ್ಷಣೆಗೆ ಒಳಗಾಗಿದ್ರು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಈ ಪದದಲ್ಲಿ ನಾವು ನೋಡ್ಬೋದು. ಏನೇನಿದೆ ಅಂತ ಒಂದೊಂದಾಗಿ ನೋಡೋಣ.
मोही कहती जुवती सब चोर। यहाँ कृष्ण बाहर से अंदर आया है, अपनी माँ यशोदा के पास आया है. ಏನೋ ಬೇಸರಾಗಿ ಬ ಮಾ ತನ್ನ ತಾಯಿ ಹತ್ರಕ್ಕೆ ಓಡಿ ಬಂದಿದ್ದಾನೆ. ಒಳಗಡೆ ಮನೆ ಒಳಗಡೆ ಬಂದು ಅಮ್ಮನ ಹತ್ರ ಯಹ ಶಿಕಾಯತ್ ಕರ್ ರಹಾ ಹೇ. ಶಿಕಾಯತ್ ಕರ್ನ ಅಂದರೆ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಾಡೋದು. ಕ್ಯಾ ಶಿಕಾಯತ್ ಕರ್ ರಹಾ ಹೇ? ಮೋಹಿ ಕಹತಿ, मोही मुझे, मोही का मतलब मुझे, कहती युवती सब चोर, सभी युवतियां, सभी युवतियां इस गोकुल में रहने वाली सभी युवतियां तुम्हारे पास आकर कहती है कि मैं चोर हूं। देखिए कितना बुरा लग रहा है कृष्ण को। मुझे गोकुल की सभी स्त्रियां क्या कहती है? चोर। सब युवतियां कहती है मैं चोर हूं, इसलिए मुझे बुरा लग रहा है। खेलत कहूं रहो मैं बाहिर, माँ सुनो मेरी वेदना तो हो, मेरी पीड़ा सुनो। जब मैं खेलत रखूं रहो मैं बाहिर, जब मैं खेलते समय कभी बाहर रहता हूँ, जब मैं खेलता रहता हूँ अपने दोस्तों के साथ, अपने गोपों के साथ, रहो मैं बाहिर बाहिर बाहर, चितई रहती सब मेरी ओर, सभी मेरी ओर ही चितई रहती, चितई रहना देखती रहना, सभी गोपिकाएं मेरी ओर ही देखती रहती है। देखो माँ कितना मुझे बुरा लगता है, जब मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता रहता हूँ तो सारी गोपियाँ मेरी ओर ही देखती रहती है, तो मैं कैसे खेलूँ, मुझे तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं बाहर खेलने नहीं जाऊँगा माँ। इस प्रकार कृष्ण अपनी माँ यशोदा के पास आकर उन पर गोपियों पर शिकायत कर रहा है। सब मेरी ओर बोली लेत भीतर घर अपने, सिर्फ इतना ही नहीं है माँ, सिर्फ देखना ही नहीं, बोली लेती, बुला लेती है मुझे, वे गोपियां मुझे बुला लेती है भीतर घर अपने, अपने घर के भीतर मुझे बुला लेती है। मैं छोटा बच्चा हूँ, वे सभी बुला लेती है तो मैं वहां चला जाता हूँ। भीतर घर अपने मुख चूमती, वहां जाने के बाद सभी मुझे प्यार करते हैं, चूमते हैं। ಮುಖ ಚೂಮನ ಅಂದ್ರೆ ಮುತ್ತು ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಮುಖಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮುತ್ತು ಕೊಡ್ತಾರಂತೆ. भरी लेते अंकोर अपनी गोद में लेकर मुझे अपनी गोद में उठा लेती है और सभी गोपियां मुझे चूमने, मेरे मुंह में, मुंह पर चूमने लगती है माँ, इसलिए मैं बाहर नहीं जाऊंगा। मुख चूमती भरी लेत अंकोर, तो कितना प्यार करती है वे गोपियां, आपको समझ में आ रहा है ना।
माखन हेरी देते, उसके बाद वे क्या करती है, गोपियां सारी गोपियां मिलकर माखन मुझे देती है, खाने के लिए मक्खन देती है, ಬೆಣ್ಣೆನ ತಿನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಬೆಣ್ಣೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ। अपने करो, अपने ही हाथों से उठाकर मुझे माखन देती है और कभी कभी वे ही मुझे खिलाती भी है। कछु कही विधि सो करति निहोर, कुछ ना कुछ कहकर वे कई प्रकार से कुछ ना कुछ प्रार्थना करती है, अनुरोध करती है। माँ इतना सब कुछ जो गोपियां करती है ना, इसलिए मैं बाहर खेलने नहीं जाऊंगा। करती निहोर जहां मोहि देखती, जब मैं इनसे पीछा छुड़ाकर भाग जाता हूँ, बाहर चला आता हूँ, तो जहां मोहि देखती, वे गोपियां जहां भी मुझे देखती है, मोहि मुझे देखती तहां टेरती, वही मुझे बुलाने लगती है। हे कान्हा आ जाओ, हम तुम्हें मक्खन देंगे, आ जाओ। जहां भी ये गोपियां मुझे देखती है बाहर तो बुलाने लगती है। तहां टेरती, टेरना बुलाना, बुलाने लगती है। मैं नहीं जात दुहाई तोर, मैं तुम्हारी दुहाई, तुम्हा तुमसे तुम्हारा नाम ले रहा हूँ, मैं तुमसे विनती करता हूँ कि मैं तुम्हारा बाहर उनके यहाँ नहीं जाऊंगा, बाहर खेलने ही नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझे खेलने में छोड़ती ही नहीं, इसलिए माँ, मैं हे माँ यशोदा, मैं बाहर नहीं जाऊंगा। सूर श्याम जब इतना कहकर उदास होकर कृष्ण यशोदा के सामने खड़ा हो जाता है तो उसकी वह मासूमियत देखकर, मासूमियत का मतलब क्या है, इनोसेंस, मासूमियत देखकर यशोदा क्या करती है, सूर श्याम हंसी कंठ लगायो। सूरदास कहते हैं यशोदा हंसती हुई उसे कंठ से लगा लेती है, इसका मतलब है गले लगाती है। किससे गला लग, गले लगाती है? अपने बेटे कृष्ण से। ಕೃಷ್ಣನನ್ನ ಬಾಚಿ ತಬ್ಕೊಂಡು ಬಿಡ್ತಾಳಂತೆ। कंठ लगायो, हे कृष्ण तू वही तरुणी, वे तो तरुणियां है, स्त्रियां है, युवतियां है, कहाँ बालक कुमार, वे तो इतनी बड़ी बड़ी युवतियां हैं और तू तो इतना छोटा छोटा अभी बालक है, तो तुम्हें इतनी इस तरह सताती है। ऐसा कहकर हंसती हुई उसे अपनी अप, आ, कंठ लगाती है या उसे उसका उससे आलिंगन कर लेती है। यहाँ कृष्ण और माँ यशोदा के बीच जो संबंध था, जो प्यार था, इसे हम इस पद से जान सकते हैं। अगला पद और अंतिम पद, निसी दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहती पावस ऋतु हम पर, जब तै श्याम सिधारे। सदा रहती पावस ऋतु हम पर, जब तै श्याम सिधारे। दृग अंजन ना रहत निसी बासर, दृग अंजन ना रहत निसी बासर, कर कपोल भयकारे, कर कपोल भयकारे। कंचुकी पट सूखत नहीं कबहूँ, कंचुकी पट सूखत नहीं कबहूँ, उर विच बहत पनारे, उर विच बहत पनारे। आंसू सलिल सबै भई काया, पल ना जात रिसटारे, पल ना रा जात रिसटारे। सूरदास प्रभु यह परेखो, गोकुल का है बिसारे। सूरदास प्रभु यह परेखो, गोकुल का है बिसारे। यहाँ गोपियों के विरह का वर्णन है। कृष्ण गोपियों को छोड़कर द्वारका से मथुरा चला गया है, क्योंकि मामा के यहाँ कंस उसे, उसे और बलराम को बुला लेता है। तो जब वहाँ चला जाता है, गोकुल को छोड़कर मथुरा चला जाता है, यहाँ गोपियाँ सभी विरह में तड़प रही है। उनका विरह इतना बढ़ रहा है, कई दिन हो चुके हैं, लेकिन कृष्ण की ओर से कोई संदेश अभी तक नहीं आया है उन्हें। इसीलिए यहाँ गोपियाँ हर दिन दिन रात विरह की वेदना में तड़पने लगी है। उनका विरह कैसा था उसका वर्णन यहाँ सूरदास इस पद में करते हैं। ಹೇ ಅವರು ಯಾವ ಕೃಷ್ಣ ಗೋಕುಲವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಮಥುರಾಕ್ಕೆ ಹೋದಾಗ ಎಷ್ಟೊಂದೆಲ್ಲ ನೋವಾಯಿತು, ಇವರ ವಿರಹ, ವಿರಹ ಎಷ್ಟಿತು, ವಿರಹ ವೇದನೆ ಏನು ಗೋಪಿಯರ್ದು, ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಏನೇನಿದೆ ನೋಡೋಣ ಒಂದೊಂದಾಗಿ. निसी दिन बरसत नैन हमारे, यहाँ गोपी अपना कष्ट बता रही है। निसी दिन, निसी का मतलब है निशा, निशा का मतलब है रात, दिन दिन, रात दिन दिन रात, बरसत नैन हमारे। हे सुनो, यहाँ शायद उद्धव से वे बता रही है। निशी दिन, दिन रात या रात दिन, हमारे नयन, हमारे नयन, नयन का मतलब है नेत्र, ಕಣ್ಣುಗಳು, आंखें बरसते रहते हैं। हमारे ನೇತ್ರ ದಿನ್ ರಾತ್ ಬೆರೆಸ್ತೆ रहते. ಬರಸ್ನ ಅಂದ್ರೆ ಸುರಿಯೋದು, ಸುರಿಯೋದು ಅಂದ್ರೆ ಕಣ್ಣಿಂದ ಏನು ಸುರಿಯುತ್ತೆ? ನೀರು. ಅಂದ್ರೆ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀರು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಬರ್ತಾನೆ ಇರುತ್ತೆ, ಯಾವಾಗಲೂ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀರು ನಿಲ್ತಾನೆ ಇಲ್ಲ. ಸದಾ ರಹತಿ ಪಾವಸರಿತು ಹಂಪರ್, ಹಂಪರ್ ಪಾವಸರಿತು, ವರ್ಷ ಋತು, ವರ್ಷ ಋತು ಆಗೈ ಹೇ. ವರ್ಷ ಅಂದ್ರೆ ಮಳೆಗಾಲ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ. ಋತುಗಳಲ್ಲಿ ಆರು ಋತುಗಳಲ್ಲಿ ವರ್ಷ ಋತು ಅಂದ್ರೆ ಮಳೆಗಾಲ. ಅಂದ್ರೆ ಆ ಮಳೆಗಾಲ ಶುರುವಾಗ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ. ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ಹೇಗೆ ನೀರು ಸುರಿತಾ ಇರುತ್ತೆ ಅದೇ ಥರ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣಿನಿಂದ ಕಣ್ಣೀರು ಸುರಿತಾ ಇದೆ.
सदा रहती, हमेशा रहती है। पावस ऋतु हम पर, जिसका मतलब है हमारी आंखों से लगातार चौबीसों घंटे आठों पहर पानी बरसता रहता है, आंसू बरसते रहते हैं। जब तय श्याम सिधारे, कब से ऐसा हो गया है, ऐसा रोग कब से हुआ है? जब से श्याम सिधारे, जब से श्याम, श्याम कौन है? हाँ श्याम, श्याम कृष्ण सिधारे हमें छोड़कर चले गए हैं। जब से कृष्ण यहाँ से चले गए हैं तब से हमारी यह हालत हो गई है। हमें हमारी आंखों से आंसू नहीं रुक रहे हैं, क्योंकि ಕೃಷ್ಣ ಯಾವಾಗಿಂದ ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ? ಕೃಷ್ಣ ನಮ್ಮನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಹೋದಾಗ್ಲಿಂದ ಹೀಗೆ ಇದೆ. दृग अंजन ना रहत निसिबासर, दृग आंखों पर जब हम अंजन लगाते हैं ना, काजल लगाते हैं ना, वह काजल एक क्षण के लिए भी आंखों पर रुकता नहीं है, टिकता नहीं है। आंखों पर जब हम काजल लगाते हैं, लगाती है तो एक क्षण के लिए भी वह टिकता नहीं है, क्योंकि निसी बासर रात में भी नहीं टिकता, दिन में भी वह नहीं टिकता। निसी बासर रात दिन में भी हमारे आंखों पर वह काजल टिकता नहीं है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि आंसू लगातार बहते रहते हैं। कर कपोल भयकारे, वे काजल पिघल कर क्या हो रहा है? हमारे कालों पर, गालों पर और हमारे हाथों पर वे बह रहे हैं, तो इसलिए हमारे गाल काले हो गए हैं। मुझे मत देखना, पूरा शरीर ही काला हुआ है, काजल की वजह से नहीं। कर कपोल भय कारे, कर हमारे हाथ हमारे गाल दोनों काले हो गए हैं। क्यों काले हो गए? गोरी गोरी गोपियों के गाल काले क्यों हो गए? क्योंकि आंखों में जो काजल लगा था वह बहकर उनके गालों पर, उनके हाथों पर आ गया है, छा गया है। कल भये कारे कारे काले, कंचुकी पट सूखत नहीं कबहूँ। हमने जो वस्त्र पहने हैं कभी यो कभी सूखते ही नहीं है। ನಾವು ಹಾಕಿರೋ ಒಳ ಉಡುಪುಗಳು ಒಣಗ್ತಾನೆ ಇಲ್ಲ। कभी सूखत नहीं कबहूँ, कभी नहीं सूखते। उर विच पहन बहत पनारे। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि उर विच हमारे हृदय के बीच में से लगातार बहत पनारे, जैसे पानी की धारा बह रही हो वैसे आंखों से निकले हुए आंसू हमारे हृदय के बीच में से बह रहे हैं। इसलिए हमने जो वस्त्र पहने हैं वे वस्त्र हमेशा गीले ही रहते हैं, वे कभी सूखने का नाम नहीं ले रहे हैं, क्योंकि इतना दुख दुखियों गोपियों को हुआ है। आंसू सलील सबई भई काया, पूरा शरीर आंसू जल से पूरी तरह से भीग गया है। काया शरीर, हमारा पूरा शरीर ही भीग गया है। सलील का मतलब है पानी, आंसू जल, आंसू सलील, आंसू जल से पूरा शरीर भीग गया है। पल ना जात रिसटारे, पल के लिए भी हम कृष्ण को नहीं भूल पा रहे हैं। अगर हम गुस्से में उसे छोड़ना चाहे, कृष्ण हमें छोड़कर इतने दिन तक नहीं आया, कोई संदेश भी नहीं भेजा है, ऐसा गुस्सा दिखाकर भी हम उन्हें उस उन्हें भूलने का प्रयत्न करें, यह हमसे नहीं हो पा रहा है। कृष्ण को भूलने का प्रयत्न हम करती है, लेकिन हमसे यह नहीं हो पा रहा है। ಕೃಷ್ಣನ್ನು ಮರೆಯೋದಕ್ಕೆ ಕೋಪದಿಂದಲಾಗ್ಲೂ ಮರೆಯೋಣ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಳ್ತಾರಂತೆ, ಆದರೆ ಕೋಪದಲ್ಲೂ ಕೃಷ್ಣನನ್ನ ಮರೆಯೋದಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಸೂರದಾಸ ಪ್ರಭು ಯಹೈ ಪರೇಖೋ ಗೋಕುಲ ಕಾಹೈ ಬಿಸಾರೆ. सूरदास यहाँ बताते हैं कि सूरदास, इसका मतलब ये गोपियाँ बताती हैं कि हे प्रभु, एक बार क्यों हमें इस तरफ हमें छोड़कर चले गए हो? गोकुल को काहे बिसारे, क्यों गोकुल को तुम बिसारे भूल गए हो? गोकुल से जाकर कई दिन बीत चुके हैं, फिर भी क्या तुम्हें हमारी याद नहीं आ रही है? क्यों इस प्रकार तुम गोकुल को भूल चुके हो? इस प्रकार गोपियां अपनी विरह वेदना इस पद में व्यक्त कर रही है। तो इस प्रकार सूरदास के द्वारा रचित चार पद आपके पाठ्यक्रम में हैं, तो वह मैं पढ़ा चुका हूँ। सुनने के लिए आप सबको धन्यवाद।